को दे दिया। पर यहाँ पर व्यवस्थाएँ किस तरीके से होंगी इसके बारे में शायद विचार किया गया या नहीं किया गया, या तो बड़ी कुर्सियों पर बैठे लोग ही जाने। पार्किंग की यहाँ पे बहुत बड़ी समस्या है। ये वन वे रोड है मेडिकल कॉलेज का जो है। यहाँ पे मेडिकल कॉलेज से लेकर के गर्ल्स स्कूल तक वन वे इधर से ट्रैफिक आता है, जीएसटी भवन से गर्ल्स स्कूल की तरफ को निकलता है गुन्नू घाट की ओर। और कई बार देखा गया है कि सड़क पर एक तरफ तो पूरी गाड़ियों की लाइन लगी रहती है, कई बार एम्बुलेंस को वहाँ से निकलने में दिक्कत होती है। और जो यहाँ पे मरीज आते हैं, मरीजों के तीमारदार आते हैं, डॉक्टर्स आते हैं, कुछ स्टूडेंट्स आते हैं, उन सबको अपनी गाड़ियों को खड़ी करने के लिए बहुत ज़्यादा कठिनाई का सामना करना पड़ता है। तो सरकार से एक अनुरोध मैं ये भी करना चाहूँगा कि नाहन मेडिकल कॉलेज के लिए एक मल्टी स्टोरी पार्किंग का निर्माण किया जाए। नाहन मेडिकल कॉलेज के पास, नाहन अस्पताल के पास पर्याप्त ज़मीनें हैं, वहाँ पर इसका निर्माण किया जाए। अगला है सराय, जो यहाँ पे पहले सराय हुआ करती थी मेडिकल, जब मेडिकल कॉलेज नहीं, सरकार से है। धन्यवाद। कुछ पूछना चाहेंगे? कल या परसों एक दो कार्यक्रम और है, बस वो निपटा लूँ फिर छुट्टी हो या फिर कोई कार्यक्रम हो तो फिर आ जाता हूँ, वरना आजकल कॉलेज चले हुए हैं, नवंबर से एग्ज़ाम्स हैं, नवंबर दिसंबर एग्ज़ाम रहेंगे, फिर जनवरी। वैसे है इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है यहाँ पर, क्यों अंकल? है ना?
बहुत ज़रूरी है और हम
लिफ्ट का भी पता नहीं काम चला हुआ है कि बंद हो गया।
लिफ्ट तो जो लगी भी हुई वो भी धूल फाक रही।
ये तो मजाक है यहाँ सब।
जो लगी।
टांडा का मेडिकल कॉलेज देखा मैंने, इतनी अच्छी वहाँ पे लोग जो बच्चे हैं उनके हॉस्टल्स देखे, इतना सुंदर है मेडिकल कॉलेज टांडा का। सोचा था अगर हमारे नाहन में भी इस तरह की कोई चीज़ आ जाए तो कितना लोगों को बेनिफिट होगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस मुख्यतः नाहन मेडिकल कॉलेज की कुछ अव्यवस्थाओं और व्यवस्थाओं को लेकर के मैंने रखी है। 2016 में नाहन को मेडिकल कॉलेज के रूप में एक वरदान मिला। केवल नाहन को ही नहीं बल्कि पूरे ज़िला सिरमौर के लिए एक वरदान था। और दुर्भाग्य की बात यह है कि एक लंबे समय से मेडिकल कॉलेज मिलने के बावजूद भी हमारे नाहन का जो स्वास्थ्य का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, वो काफ़ी ज़्यादा इग्नोरेंट है।
और सबसे पहली चीज़ जो नाहन मेडिकल कॉलेज की बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन हो रही थी, लगभग 250 करोड़ के आसपास इसका बजट सैंक्शन हुआ था गवर्नमेंट से, वो आज काम पिछले दो साल से रुका हुआ है। और यहाँ पे एक एकेडमिक ब्लॉक बनना था, जहाँ पे जो मेडिकल कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं उनके पढ़ाई की व्यवस्था होनी थी, टीचिंग ब्लॉक ये बनने वाला था, जिसकी वजह से आज भी कई सारे स्टूडेंट्स को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही नाहन मेडिकल कॉलेज की जो ओपीडी की बिल्डिंग है, जहाँ पे सब डॉक्टर्स बैठते हैं, वहाँ एक तो जिस फ्लोर पे ओपीडीज ऑपरेट होती हैं वहाँ पर बैठने की पर्याप्त व्यवस्था मरीज़ों के लिए नहीं है और कई बार ऐसा देखा गया है कि जो बुज़ुर्ग मरीज़ हैं उनको खड़े रहना पड़ता है और कई लोग वहाँ ज़मीन पर बैठते हैं, ना ही वहाँ पे प्रॉपर वेंटिलेशन की व्यवस्था है। तो इसके बारे में हम सरकार से अनुरोध करना चाहते हैं कि जो ओपीडी बिल्डिंग है, या तो इसको वहाँ से शिफ्ट किया जाए या फिर वहाँ पे बैठने की व्यवस्था और वेंटिलेशन की पर्याप्त व्यवस्था वहाँ पे की जाए। अगली चीज़ है जो नाहन मेडिकल कॉलेज में अल्ट्रासाउंड की व्यवस्था है, वो इतनी लचर व्यवस्था है कि यदि आप आज अक्टूबर के महीने में वहाँ अल्ट्रासाउंड कराने जाएँगे तो आपको अगले साल की अप्रैल की वहाँ पर डेट मिलेगी कि आप अप्रैल में आइएगा अपना अल्ट्रासाउंड कराने के लिए। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आज से डेढ़ साल पहले मैं खुद अपने अल्ट्रासाउंड के लिए वहाँ गया था और अप्रैल की डेट मुझे मिली थी, जिसकी जो अल्ट्रासाउंड की इतनी लेट जो वहाँ पे डेट्स मिलती हैं, कई लोगों को फिर प्राइवेट जगह जाना पड़ता है और जगह जाके अपना इलाज करवाना पड़ता है। तो या तो वहाँ पे एक अतिरिक्त अल्ट्रासाउंड की व्यवस्था हो या फिर उस प्रणाली को ही थोड़ा और दुरुस्त बनाया जाए जिससे वहाँ पे आने वाले मरीजों को इस कठिनाई का सामना ना करना पड़े।